Welcome to Saifi's family. आज मैं आपके साथ kulhad pizza बनाने की बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी शेयर करूंगी। kulhad pizza बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं और इजीली आप इसको घर में बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और जब भी आपका मन हो आपके बच्चों का तो ये सिंपल सी रेसिपी है, आप इसको कभी भी ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट की रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं जिसमें मैंने एक प्याज, एक शिमला मिर्च और एक गाजर और एक टमाटर लिया है जिसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। टमाटर के मैंने बीज निकाल दिए थे। आप अपनी मनपसंद कोई भी सब्ज़ी यहाँ ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने two teaspoon chilli flakes, half teaspoon black pepper powder, one teaspoon oregano और हाफ टी स्पून सॉल्ट लिया है। सॉल्ट यहाँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। सॉसेज में मैंने two teaspoon tomato ketchup, one teaspoon chilli sauce, one teaspoon pizza sauce, two teaspoon mayonnaise लिया है। इन सभी सॉसेस का इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैंने यहाँ इस तरह के कुल्हड़ लिए हैं जो मार्केट में इजीली मिल जाते हैं। आपके पास जिस भी शेप के कुल्हड़ हो आप वो लें। यहाँ मैंने इनको अच्छे तरीके से वॉश कर लिया था और सुखा लिया था और ये बिल्कुल रेडी हैं। तो किसी भी तरह का आप यहाँ कुल्हड़ ले सकते हैं। यहाँ मैंने वाइट, वाइट ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं चार। आपके पास अगर ब्राउन ब्रेड है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन ब्रेड्स को मैं अच्छे तरीके से छोटे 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 टुकड़ों में कट कर लूँगी। इस तरीके से मैंने इसको इनको कट कर लिए हैं। अब मैंने सभी जो ब्रेड से उसको कट कर लिया है। अब एक, एक बार इसको साइड में रखते हैं। यहाँ मैंने पैन लिया है और पैन को गैस पे रख दिया है। अब इसमें मैं वन टेबल स्पून के करीब बटर डाल दूँगी। बटर अच्छे तरीके से मेल्ट हो गया है। अब जो सब्जियां हमने कट कर कर रखी थी वो एक एक करके इसमें डाल देंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ प्याज को डाल दिया है, उसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। बस थो, थोड़ा सा इसको फ्राई करना है। अब यहाँ शिमला मिर्च डाल दिया है मैंने। ये प्रोसेस जो है वो बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे जो सब्जियां हैं उसका जो एक कच्चापन होता है वो निकल जाता है। तो मैंने यहाँ सभी सब्जियां यहाँ ऐड कर दी हैं, टमाटर, गाजर, शिमला मिर्च। अब इन सभी सब्जियों को, को हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए हल्का सा फ्राई कर लेना है। अब जो मसाले मैंने लिए थे, जो, जो chilli flakes, black pepper powder, oregano और सॉल्ट वगैरह, वो सभी मैंने यहाँ डाल दिया है। और इन सभी चीज़ों को सब्जियों के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है हमें, ताकि सभी जो मसाले हैं वो सब्जियों से अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब जो सॉसेस लिए थे वो भी मैं यहाँ ऐड कर दूँगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ डाल दिया है टमाटो केचप।
अब चिली सॉस डाल दिया है मैंने यहाँ, पिज़्ज़ा सॉस और मेयोनीज़, सभी सॉसेस मैंने यहाँ डाल दिए हैं, ऐड कर दिए हैं। अब इन सभी चीज़ सभी सॉसेस को सब्जियों के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। इस kulhad pizza को बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी बन जाते हैं। आपके बच्चों का जब भी मन हो पिज़्ज़ा खाने का तो आप ये kulhad pizza की recipe ट्राई कर सकते हैं। बहुत जल्दी बन जाता है, इजी recipe है और सबसे ज़्यादा बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है ये। तो सभी चीज़ें आपस में मिल गई हैं। अब गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर दूंगी मैं और इसको हल्का सा ठंडा कर लूँगी। अब उसी पैन में मैंने थोड़ा सा बटर और लिया है और उस उसमें जो मैंने ब्रेड कट करके रखे थे वो डाल दिए हैं और ब्रेड को हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। ये जितना भी प्रोसेस है सब्जियों वाला और ब्रेड वाला, ये फ्राई करने वाला, ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे थोड़ा सा जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है इसका। तो बस जो ब्रेड है वो भी अच्छे से मैंने फ्राई कर लिए हैं। अब इसको असेंबल करते हैं। तो मैंने यहाँ कुल्हड़ ले लिया है और सबसे पहले मैं इसमें डाल दूँगी जो स्टफिंग हमने बनाई थी उसकी एक लेयर। तो दोनों कुल्हड़ में मैं डाल दूँगी इसी तरह इसमें। अब यहाँ मैंने मोज़रेला चीज़ ली है आधा कप के करीब, अब वो डाल दूँ, उसकी एक लेयर लगा दूँगी यहाँ। आपको जितना चीज़ी पिज़्ज़ा खाना है आप उस अकॉर्डिंग इसको कम ज़्यादा रख सकते हैं चीज़ को। तो मैंने यहाँ चीज़ की भी जो एक लेयर है वो लगा दी है। अब यहाँ मैंने ब्रेड के चंक्स डाल दिए हैं। अब वापस से मैं यहाँ इसके ऊपर जो स्टफिंग है वो डाल दूँगी। इसी तरीके से हमें इसको असेंबल कर लेना है। तो यहाँ मैंने डाल दी है वापस एक लेयर स्टफिंग की। अब मोज़रेला चीज़ डाल दिया है। तो इसी तरीके से हमें इसको असेंबल कर लेना है। बहुत ही ज़्यादा यम्मी बना था ये, मेरे छोटे बेटे को बहुत ज़्यादा पसंद आया था, आसिम को। तो उसने तो कहा था कि मम्मा नेक्स्ट कब बनाएंगे आप ये। तो बस यहाँ मैंने यह ब्रेड की भी एक लेयर लगा दी है। अब वापस से थोड़ा सा स्टफिंग की लेयर लगा दूंगी मैं और उसके ऊपर चीज़। तो बहुत ज़्यादा चीज़ी बनता है ये, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। तो तैयार है ये हमारे kulhad pizza. अब इसको कर लेते हैं हम बेक। और आज मैं इसको बिना अवन के बनाऊंगी, सिंपल से जो घर का भगोना होता है उसके अंदर। तो मैंने एक स्टैंड रख दिया था और उसके ऊपर इस तरह की एक प्लेट रख दी है। अब जो कुल्हड़ हमने तैयार किए थे वो रख देंगे। मुश्किल से सात से आठ मिनट लगते हैं इसको बनने के लिए। तो मैंने यहाँ रख दिया है और भगोने को मैंने प्रीहीट कर लिया था दस मिनट के लिए। तो इसको अब कवर कर देंगे। तो मैंने इसको कवर कर दिया है। अब सात से आठ मिनट के लिए हम इसको बेक कर लेंगे। तो बस सात से आठ मिनट हो गए हैं। अब यहाँ मेरे पास इस तरह का एक कुल्हड़ था जो घर में नॉर्मली चाय के लिए यूज़ करते हैं, तो मैंने उसमें भी इसको ट्राई किया था, लेकिन जो रिज़ल्ट है वो कुल्हड़ में ज़्यादा अच्छा मिला था, मुझे इसके अंदर नहीं मिला था। तो आप इस पर स्पेशली आप कुल्हड़ ही यूज़ करें इसके लिए। अब थोड़ा सा मैं इसके ऊपर ऑरिगेनो डाल दूँगी।
तो बस तैयार है हमारे kulhad pizza. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी बने थे, बहुत ही ज़्यादा पसंद आए थे मेरे बच्चों को ये। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा चीज़ी बना है, बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे सबसे पहले।